तो गाइज़ ये मैं हूँ और ये मेरा herobrine फ्रेंड है और यहाँ पे पार्टी हो रही है। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आपके लिए एक herobrine मोड लाया हूँ। इस मोड में आपको herobrine मिलेगा, वो भी आप पे अटैक भी करेगा। इसकी तीन स्टेजेस हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं स्टेज वन है और ये अलग अलग टेक्स्ट भी लिखता है। ये आप स्पाउन एग से भी स्पाउन कर सकते हैं और स्पाउन करने के लिए आपको एक वो चाहिए होगा, क्या वो क्यूब जैसा होता है, ऊपर की तरफ को लाइट फेंकता है, उसका नाम मुझे नहीं याद है। तो बीकन, हाँ बीकन, आपको बीकन की ज़रूरत होगी और बीकन का यूज़ करके आप उसके ऊपर टोटेम ऑफ हीरो herobrine रख देंगे तो herobrine आपका आ जाएगा आपके आस ही पास। इसका अटैक बहुत ख़तरनाक है, तो आप इसे सर्वाइवल में मारना तो लगभग कुछ असंभव है। तो मैं इसे आपको मार के दिखाता हूँ। ये देखिए स्टेज टू आ गई है और अलग-अलग ये टेक्स्ट भी लिखता है। और जब आ, मैं आपको बता देता हूँ, आप खुद ही देख लीजिएगा, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, तो आप वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखिए इसके ब्लड भी निकल रहा है, पिछले वाले में नहीं था। तो इसको जब आप मारेंगे तो यहाँ पे स्टेज थ्री लग जाएगी और स्टेज फोर मैं आपको नहीं दिखाऊंगा, वो सरप्राइज़ है, आप खुद ही डाउनलोड करके देखिए, वो बहुत बढ़िया है। आपको ये देखिए never give up now text आ रहा है, लेकिन आपको चैट में भी देगा। और जब आप सर्वाइवल में होंगे तो बहुत तगड़ा भाई हमला करता है और ये कभी-कभी आपका गेम मोड भी चेंज कर देता है, सर्वाइवल से कभी-कभी क्रिएटिव में पहुंचा देगा या फिर सर्व क्रिएटिव से सर्वाइवल में पहुंचा देगा। तो ये देखिए इसका अलग-अलग अटैक है। जब आप इसके आसपास होंगे तो आप पे एनिमल, एनिमल भी हमला करेंगे और स्केलेटन ज़ॉम्बीज़ दिन में भी स्पाउन होने लगेंगे और उनकी आईज़ वाइट होंगी। तो सेम मोड है। फिर आप जब स्टेज थ्री को मारेंगे तो स्टेज फोर में आपका पूरा एकदम तगड़ा वाला herobrine आ जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं इसे मार रहा हूँ, उछल के ज़्यादा डैमेज पड़ता है इसको। तो फर्स्ट वाले की हेल्थ अब अब टू हंड्रेड होती है और सेकंड वाले की वन फिफ्टी होती है और थर्ड वाले की फोर हंड्रेड होती है एचपी और फिफ्थ वाले की इन्फिनिट होती है। होती तो उसकी फिफ्टी है एचपी, लेकिन उसका रीजनरेशन बहुत तगड़ा होता है। आप जैसे ही एक अटैक करेंगे तुरंत वो रीजनरेट हो जाएगा। ये देखिए ये आ चुका है इस वर्ल्ड में और यहाँ पे मेरा गेम लैग होता हुआ, तो मैं नीचे जा रहा हूँ। जैसे आप लेवल थ्री को मारेंगे लेवल फोर पे ऊपर ही आ जाएगा। तो आपको वीडियो कर देना होगा लाइक और सब्सक्राइब, तभी आप लिंक डाउनलोड कर पाएंगे। ऐसे आपको आधी लिंक ही मिलेगी। तो मैं यहाँ पे नीचे आ चुका हूँ और अपना टेक्स्ट बार खोल रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं उसे मार दूँगा, फिर मैं आपको दिखाने ले चलता हूँ कैसा है। इन सब का मैंने एबिलिटीज़ आपको बता दी हैं और अभी मैंने इसका स्पेशल अटैक नहीं दिखाया, ये आप डाउनलोड करके खुद ही देख सकते हैं। इसको मैं मारने की भी आपको ट्रिक बता दूंगा।
आपने एंडर ड्रैगन को अगर मारा है तो इसे मारने में आपको थोड़ी सी आसानी होगी और आप फॉल डैमेज से भी मर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो फायर बॉल का अटैक करके आपको नीचे भी गिरा सकता है और एक बार आप मर गए तो आप गेम से एग्जिट कर लेंगे तुरंत। तो ये देखिए चार पिलर इधर होंगे चारों तरफ, जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैंने किल कर दिया तो ये सब ब्लास्ट हो चुके हैं। इधर भी है और एक इधर भी होगा। एंडर ड्रैगन जैसी इसके पास पावर है, लेकिन ये आपको तोड़ने नहीं देगा, आपको अलग जगह पे टेलीपोर्ट कर देगा, हवा में उड़ा सकता है आपको। और ज़ॉम्बीज़, स्केलेटन, क्रीपर्स ये सब तो आते ही हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कर दीजिएगा लाइक और सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी लिंक। और ये देखिए इसने क्या किया है।